आप सभी का बहुत स्वागत है दोस्तो थैंक यू थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस दोस्तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए सब्सक्राइब बेटन दबाएं और लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए बैल का अगन प्रेस करना ना भूलें थैंक यू फ्रेंट्स दोस्तो नमस्कार मनीमेकिंग शेर्स में जो सीरीज हमारे चल रहे हैं आज दूसरा स्टॉक के बारे में बात कर रहे हैं और यह स्टॉक भी अपने आपने बड़ा दिगज प्लेयर है मार्केट का फिलाल मार्केट में कंसलिडेशन चल रहा है अगले चौबीस महीने में यह स्टॉक आपके पैसों के दूबना कर देगा चौबीस महीने का रीजन दो साल में क्यों आपको बता के चल रहा हूँ बिकॉज अगले चे से साथ महीने तो मार्केट अल्रेडी कंसलिडेशन मोड में रहने बाला है माई जून तक मार्केट ऊपर नहीं चड़ेगा बहुत जादा हाँ थोड़ी बहुत रिकावरी आतकी है बड़ ट्रेंड रिवर्सल नहीं है सो दो साल का मतलब है कि 18 महीने बचे क्योंकि 6 महीने तो अल्रेडी यहां ते आ निकल जाएंगे ठीक तो 24 महीने का टार्गेट रही है मैं आपको लिविद बताऊंगा और लिविद पी आप एड़ाउन कीजेगा यह दिगज पे लिया रहे है आने वाला जो फ्यूचर रह वह अल्टिमेट है क्योंकि यह पूरा टर्न आराउंड कर रही है इसका अभी तक का जो बिजनिस था उस बिजनिस से बाहर आके अपने आपको एक दूत्रे ही बिजनिस सेंग्मेंट में स्टैबलिश कर रही है और यह इतना बड़ा प्लेयर है कि यह जब चाहेंगा जो च बारे में और डिजिटल वर्ड में जिस तरह से रिलाइंस इंडेस्टी ने टर्न आराउंड किया जिस तरह से जी ओ लेकर आए हैं और आप देखेंगे कि किस तरह से जो प्राइस वार है वो चल रहा है जीओ के आने के बाद आप एक समय देखते होंगे जब जीओ नहीं थ सवक्त जो इंटरनेट के फैसिलिटीज थी जो कि आपके इतना चीवी डेटा मिल रहा है इतने रुपेज में 400 रुपए में 500 रुपए में एक जीवी डेटा 500 वह जो एक टैरिफ वहर था उसको आल्मोस्ट एक तरफा कर दिया रिलाइंस जीओ ने जब से जीओ आया है यह सिंगल प्लेयर बचा जीओ और आने वाले सालों में जीओ का कम्पीटर कोई नहीं होगा डिजिटल वर्ड में अगर हम बात करता है इस पेशली इंडिया के अंदर तो यह ग्लोबल लीटर बनने वाला है और इसलिए मैं बता रहा हूंग यह स्टॉक तर्ड राउंड भी देखेगा यहां से लेविट की अब लोग बात करते हैं मैं आपको बताता हूं रिलाइंस इंडेस्टी में अभी क्या प्राइस चल रहा है इसका वाटन फॉर्मिशन होने वाला है कहां पर आप लोगों को इसमें खरिदारी करनी है वीकली चार्ट पर बात करेंगे लेविल आने वाले महीनों में तच करेगा रिलाइंस इंडेस्टी बहुत बड़ी बात नहीं है विकॉज मार्केट में इस्टिल पेंडिंग डिव है अगर मैं बात करता हूं निफ्टी के तर निफ्टी 9950 यानि 9950 इस बिग बिग सपोर्ट लेविल इन दानिफ्टी और 9950 टूटा निफ्टी में तो डेफिनिटली निफ्टी 9000 का लेविल भी टच करेगा आने वाले महीनों में और यह सब कुछ जोगा प्री एलेक्शन हो जाएगा यानि कि प्री एलेक्शन मैं से पहले पहले यह सब कुछ होने वाला है यानि कि जो भी बड़ा फाल जो भी कं 2019 से पहले हो जाएगा क्योंकि उसके बाद जो जनरल इलेक्शन हो डिसाइड करेगा मार्केट की नहीं चाल और यह सभी ट्रिगर्स होते हैं अगर आप बात करते हैं लीमन ब्रिदर्स की 2008 के क्रेश में तो लीमन ब्रिदर इश्यू वा जस्ट आ ट्रिगर फर दा अगर हम बात करते हैं 2018 की तो निफ्टी अभी कुछ दुनों पहले या कुछ महीनों पहले बात करते हैं अपने हाइस पी पे चल रहा था अप्रॉक्सिमेटली ट्वेट पे 27 तक पहुचा वहां तक नीचे अभी निफ्टी फिलहाल एट प्रिजेंट 24.95 का पी इंडिकेट कर रहा है इस्टिल जो अगर मैं on an average बात करूं पिछले 10 साल की तो मैं आपको एक शीट दिखाना चाहूंगा just a moment यहां पर हम लोग बात करेंगे एक शीट हम आपको दिखाएंगे जरूर निफ्टी 50 निफ्टी पी 2014 ऑके आप आप देख रहे हैंगे टू थादन फोर फ़टी फिर्टी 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 पी इस्ट वन 2004 मेंने क्यों चूज किया विकॉज 2004 तक एंडे की गवर्मेंट थी और अब 2008 में भी एंडे की गवर्मेंट है तो 2004 में जो पी था निफ्टी का वो 16.31 और अवरेज 12 मन्त का जो हमने एवरेज पी निकाला वो 16.31 था एवरेज पीवी यानिकि प्राइस टूबुक था 3.33 था डिविडेंट इल जो था 2.05 यानिकि दिविडेंट लीड का उची थी बड़ी ज्यादा थी फिर 2005 में 14.81 और अच्छा पी आ गया इसका और कंसलेडिशन आ गया फिर पीवी रेश्यो 3.85 और डिविडेंट इल 1.79 2006 में पी 19.17 और पीवी 4.73 2007 में 21.34 5.7 28 में 18.69 4.25 2009 में 18.71 पी था पीवी था 3.23 2010 में आप देखेंगा 2008 में 18.69 आ गया और 7 में सबसे ज्यादा था एवरेज मैं बता रहो आपको और अगर बात करें 12 महीने का पी अगर हम बात करते हैं 2017 का तो 2007 में 12 मंत का एवरेज पी ए 21.3 जिस्ट ए मोमेंट मैं आपको यहां दिखाता हूं यह एवरेज पी था 2017 7 का सुरी 2007 का जो एवरेज पी रेश्यो था बारो महीने का 12 मंत का 21.34 था और जो पी वी रेश्यो था वो हाइस था एवर 2004 से 2018 तक 5.4 का पी रेश्यो हाइस था यानि कि यह दोनों ही ट्रिगर इंडिकेट कर रहे थे अगर हम पास्ट को देखते हैं कि यहां से एक करेक्शन आना चाहिए और 2008 में एक अच्छा करेक्शन आया और और 9 में भी अच्छा का था करेक्शन रहा और दोनों ही साल में जो एवरेज पी रेश्यो रहा 18.69 और 18.7 बन रहा और जो आपका पीवी था आप देख रहे हैं 4.25 में 3.23 जो एवरेज अब ठीक आ गया 2009 में 10 में वापस 22.89 का पी पहुंच गया आवरेज में बात करता हूं पी रेश्यो था और पर्फेक्ट पी रेश्यो था दोनों ही अच्छे था 19.9 और 3.32 उसके बाद अगले चार साल पंद्रह में 22.43 22.43 सोला में 21.94 सत्रह में 24.73 ऑन एवरेज पी था 2017 हाइस्ट एवर सिंस 2004 और 18 में एट प्रिजेंट अगर हम बात करते हैं अप्टूबर फिफ तक की तो जो इनका पी है 26.67 ऑन एवरेज फर तर 12 मंथ और पी शिक्स पाइट 3.62 तो अब आप समझ लीजे कि अभी ये 2018 में हाइस्ट एवर 2004 ते लेके 2018 तक हाइस्ट पी रेशो 26.67 है अभी इसको तकरीवन 2022 के आसपस तक आना ही चाहिए और वो कब आएगा जब निफ्टी में और रिवर्सल छुटा था कुछ अब मुझ आएंगे नॉन स्टप नहीं गिरेगा कुछ तेजी आएगी फिर कुछ एक बड़ी गिरावट आएगी फिर थोड़ी तो अभी ये देखना कि कहां तक मार्केट जाता है बट अगर 9950 का निफ्टी में लेविल ब्रीक हो गया तो फ उस केस में रिलाइंस इंडेस्टी का जो बेस्ट बाइंड लेबिल रहेगा वो तकरीवन रहेगा 700 का यह मैं आपको क्यों बता रहा हूं वर्स्ट कंडिशन की बात बता रहा हूं 700 लेविल भी दा अ किसी सिनेरियो में अचीव करेगा जब आपका जो मार्केट होगा वह 10,000 का लेबिल तोर देगा और एक बड़ा फ्री फॉल आएगा जो कि 9,000 9200 लेबिल तक जा सकता और आपको याद होगा देगे मार्केट में अगर नीचे की तरफ आता है 10,000 ब्रेक होता है तब उसकेस में 9200 लेबिल बहुत ज्यादा पॉसिबल है पर उस वक्त निफ्टी का पी था वह इतना हाई लेबिल पर नहीं था और आप 26.6 के आसपास है लेकिन अब वो सिचुएशन आ चुकी है और मुझे लग निफ्टी के साथ गिरेगा और यहां पर जो प्राइज लेगा वो फस्ट लेगा 926 926 तूट गया अगर 900 अगर तूट गया और नीचे की तरफ वीकली चार्ट में आपको क्लोधिं दिखा दी डैफिनिटली आपको 850 एंड देन 700 के लेविल देखने को मिल करते हैं बट सा 850 लेविल विल बीदा गुट सपोर्टिंग लेविल इन दा रिलाइंस इंडस्टी अगर 700 रुपए 720 रुपए 750 रुपए की रेंज में रिलाइंस इंडस्टी आपको मिलता है आने वाले गिरावट के समय में तब दोस्तों आप उसको खरी दियेगा एक अच्छे लेबिल होंगे अगले दो साल के लिए रखेगा 1500 रुपीज विल बीदा टार्गेट फर लेक्स्ट तो आपका पैसा अगले दो सालों में मोर दन 100 परसेंट बढ़ जाएगा तो आपको बात की रिलाइंस इंडस्टी के बारे में और आपको लेबिल भी पता है हमने डेली चार्ट बात करने तो कोई सेंस नी बनता क्योंकि डेली चार्ट में और वह सपोर्ट कब ब्रेक होगा जब 10,000 के नीचे चला जागा और उसके बाद फिर उसके बाद आपको बड़ी गिरावट देखने को मिलेगी लगब 860-850 के लेबल तक आपको रिलाइंस इंडस्टी आपको मिलेगा और 850 ब्रेक हुआ तें 750-730 के लेबल पर आपको रिलाइंस इंडस्टी वापस मिल तका है और यह सब हम जो बता रहे वह इसलिए बता रहे हैं क्या हो सकती है बेस्ट के बारे में बात करना ठीक है जब रिवर्सल है इंडिकेशन आजाएगा हमको कि यहां से है वह मालूम करना एक बहुत जरूरी चीज़ी होता है क्योंकि तेजी के मार्केट में अगर आप खरीदे हो तो आपको बहुत मिनिमल होता है बहुत कम होता है लेकिन अगर आप अच्छे फंडमेंटल स्टॉक को गिरावट के समय पर खरीदना शुरू करते है फ्यूचर और इंटेट के साफ से फूचर प्रस्पेक्टिव के साफ से अब मैं लगाऊंगा और अगले दो तीन चार साल के लिए रखोंगा और उसके बाद मैं प्रॉफिट टेकिंग करूँगा तो अभी यह जो कंसॉलिडेशन हो रहा है अब इस पार पूरा कंसॉलिडेट हो वह अपना फॉर्मेशन करके एक नई रेंज के लिए एक नई उचाहियों के लिए चल देगा बिना रुके बिना रुके तो आप यह समझ लीजेगा यह फानल कंसॉलिडेशन है फिलाल अगले कुछ महीनों का तीन चार पांच महीने आप मान लीजेगा अक्टूबर से लि है वह में में जाके एंड होगी हो सकता है बीच में थोड़ा दा रिवर्सल आ है यह मैं मना नहीं कर रहा हूं लेकिन वह रिवर्सल टैंपरिडी होगा क्योंकि आफ्टर बजट टूथाउदन नाइटीन में जो फस्ट फैबली को जो बजट सेशन आएगा जो कि इनका यह किसी की भी गवर्मेंट नहीं बरी तो आपको और बड़ा करक्शन देखने को मिल तकता है लेकिन अगर एंड गवर्मेंट वापास आती है मार्केट में अगर सत्ता में दुबारत है आज आती हैं डी गवर्मेंट जो इन्वेस्टर से निवेश्यक है उनके सेंटिमेंट पॉजिटिव बने रहेंगे और फिर रिलाइंस इंडेस्ट्री वहां से एक अपमोव स्टार्ट करेगा आपको एट फिटी एट सिस्टी तक के लेविल देखने को मिल तकते हैं और अगर और ज्यादा गिरावट आई यह मार्केट में वस्ट सिचुएशन आ गई तो आप को 700 से 750 के लेविल भी मिल सकते हैं रिलाइंस इंडेस्ट्री में हम उसको रिग्रेट कर सकते हैं सो गाइस गैट रेड़ी और यह सभी वो स्टॉक्स हम आपको शेयर कर रहे हैं जिनमें अगर आप निवेश को प्रारंब करेंगे सही समय पे तो आप जो भी नुकसान मार्क एक और जबरजस्ट फंडमेंटल स्टॉक के बारे में बात करेंगे कहां पर बॉटम फॉर्मेशन करेंगा वेश्टॉक उन लेविल्स को बताएंगे जिससे की आप बिलकुल गिरावट में उसको खरीदें सबसे लोर लेविल पर उसको खरीदें जहांते सिर्फ प्रॉफ अगर मैं कहूं इंट्राइडे ट्रेडिंग करने तो बचना चाहिए फीचर एंड ऑप्शन से बचना चाहिए और सबसे इंपॉर्टेंट चीज मार्जिन ट्रेडिंग से बचना चाहिए चितना पैसा हो आपके पास उतना ही लगाई है लोगों को ये भी लगता है बहुत दुखा नहीं कर सकते क्योंकि आपके परिवार से कुछ आपसे केवल इसने प्रेम और चितना आप कर सकते हैं उतना चाहिए आप ज्यादा लालच करेंगे तो उसका खमयाद आपके परिवार को भुगतना बढ़ागा तो कभी भी लोन लेके उधारी के पहते को मार्केट म में लगाने की चेश्टा ना करें मार्जिन में ना आप बहुत बड़ी क्वांटिडी को नहीं खरी दें नहीं तो आपके उपर बहुत भारी परिशानिया और मुसीबत आ सकते हैं समझदारी से आगे बढ़िएगा स्टॉक मार्किट है अगर समझदारी से काम करेंगे तो अपने देंट Porsche करेंगे पढ़ेंगे समझेंगे और पूरे धर्ल के साथ बहुत को माध्यमत करेंगे अपने मारे श्टॉक मार्किट में जिस से Efendimiz से आप अच्छे अच्छा पैसा कमा पाएं ज्यादा थे ज्यादा मनाफ़ा कमा पाएं साथ ही साथ अपने परिवार के साथ वो खुश्यां भी बाढ़ पाएं सो दोस्तों आज के लिए तना अगले वीडियो में जल्दी मुलाकात करते हैं तब तक के लिए मुझे आग्या दीजिएगा नमस्कार दोस्तों फुश्या थुश्या थटेंगी जजरी आगले लाग्यादा नमस्कार देंगे